नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि olmetime tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, olmetime tablet को कैसे लेना चाहिए और olmetime tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि olmetime tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ओल्मेटाइम एक ब्रांड नेम है। olmetime tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ओल्मेसार्टन मेडोक्सोमिल होता है। olmetime tablet 20 mg व 40 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। olmetime tablet का उपयोग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है, यानी जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए olmetime tablet का उपयोग किया जाता है। olmetime tablet ब्लड प्रेशर को कम करती है और दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से किडनी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आंखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120/80 होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ऊपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में olmetime tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में olmetime tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, शरीर में थकान होना, उल्टी आने का मन होना, पेट में दर्द होना, दस्त होना, सिर चकराना और नींद अधिक आना आदि साइड इफेक्ट्स olmetime tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि olmetime tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। olmetime tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में ओल्मेटाइम 20 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन बाद में जरूरत पड़ने पर डॉक्टर olmetime tablet की डोज को बढ़ाकर ओल्मेटाइम 40 mg tablet को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। olmetime tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि olmetime tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। olmetime tablet के साथ दर्द कम करने की दवाइयां जैसे एसिक्लोफेनेक, डाइक्लोफेनेक या आइबुप्रोफेन आदि दवाओं का सेवन olmetime tablet के साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि olmetime tablet के साथ इन दवाओं को लेने से olmetime tablet की प्रभावशीलता कम हो सकती है और इसके अलावा किडनी डैमेज होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। लिवर या किडनी की कोई बीमारी होने पर olmetime tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए लिवर या किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में लिवर और किडनी की कार्यप्रणाली को मॉनिटर करते रहना चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको olmetime tablet के साथ साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए olmetime tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। olmetime tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में olmetime tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को olmetime tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका olmetime tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।